नमस्ते दोस्तों, मेरे YouTube channel radha swada में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे आटे का ये बहुत ही टेस्टी क्रीम कुकीज़। ये eggless cookies है और इसे हम बिना ओवन और ओवन दोनों तरीके से बनाएंगे। फ्रेंड्स, ये कुकीज़ बहुत ही टेस्टी लगते हैं और बच्चों को ये कुकीज़ बहुत ही पसंद आते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं आटे का ये बहुत ही टेस्टी क्रीम कुकीज़। तो फ्रेंड्स, इस कुकीज़ को बनाने के लिए सबसे पहले एक बोल में हम हाफ कप देसी घी लेंगे। मैं यहाँ पे देसी घी का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो यहाँ पे ऑयल या फिर बटर भी ले सकते हैं। और इसी के साथ मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ हाफ कप पीसी हुई चीनी और दोनों को हम बहुत ही अच्छे से मिक्स करेंगे। लगभग 3 से 4 मिनट हमें इसे विस्क की मदद से फेंटना है, जब तक कि जो इसका जो टेक्सचर वो बिल्कुल फ्लफी और क्रीम जैसा ना हो जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका टेक्सचर बिल्कुल फ्लफी और क्रीम जैसा हो गया है। अब हम यहाँ पे एक बड़ी सी इसके ऊपर छन्नी रखेंगे और यहाँ पे हम इसमें डालेंगे 1 कप गेहूं का आटा। आप चाहे तो इस कुकीज़ को मैदे से भी बना सकते हैं, मैं यहाँ पे आटे से बना रही हूँ। और इसके साथ ही मैंने यहाँ पे 3 बड़ा चम्मच कोको पाउडर डाला है और इसके साथ ही हम यहाँ पे डाल देंगे 2 बड़ा चम्मच मिल्क पाउडर। इससे कुकीज़ बहुत ही टेस्टी बनते हैं और सभी चीज़ों को हम यहाँ पे अच्छे से छान लेंगे। इसके साथ ही मैं यहाँ पे डाली हूँ 1 छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर और यहाँ पे हम इसे अच्छे से छान लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए सभी चीज़ें छन चुकी है। अब हम इसमें डाल देंगे 1 छोटी चम्मच कॉफ़ी का पाउडर। ये आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं, बट इससे बहुत ही अच्छा एक टेस्ट आता है कुकीज़ में। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हाथ से और अब हम इसका डो बनाएंगे। तो डो बनाने के लिए आप पानी का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर दूध का यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे दूध का यूज़ कर रही हूँ। बिल्कुल थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें दूध ऐड करेंगे और यहाँ पे हम एक सॉफ्ट सा डो तैयार कर लेंगे कुकीज़ के लिए। तो देखिए फ्रेंड्स, ये डो हमने तैयार कर लिया है। अब हम इसे 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं और उसके बाद हम कुकीज़ बनाएंगे। डो बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 1/4 कप दूध लिया था, तो सारा दूध यहाँ पे लग गया है। अब हम इसके कुकीज़ बनाएंगे। तो मैं यहाँ पे छोटे छोटे कुकीज़ बना रही हूँ, तो बिल्कुल थोड़ा थोड़ा हम यहाँ पे पोर्शन लेंगे डो में से और हाथ से हल्का सा प्रेस करेंगे और इसे हम इस तरह से गोल करके हल्का सा चिपटा कर लेंगे, इस तरह से फ्लैट कर लेंगे हल्का सा। तो यहाँ पे देखिए, ये बेक होने के बाद इसका जो साइज़ है ये डबल से थोड़ा सा कम होगा। तो यहाँ पे हम इसी तरह से कुकीज़ बनाएंगे। कुकीज़ का जो साइज़ है वो आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। तो सारे कुकीज़ हम इसी तरह से अरेंज कर लेते हैं। मैं यहाँ पे अवन का ट्रे ले रही हूँ। मैं यहाँ पे पहले अवन के ट्रे में कुकीज़ को अरेंज कर लूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने ट्रे में अरेंज कर लिए सारे कुकीज़ और यहाँ पे हमारा जो है इतना एक्स्ट्रा कुकीज़ बना है, इसे हम कढ़ाई में बेक करेंगे। तो पहले हम इसे अवन में रख देते हैं बेक होने के लिए। मैंने अवन को पहले से ही 180 डिग्री पे प्रीहीट होने के लिए रख दिया था। प्रीहीट हो चुका है। इसे हम 20 मिनट का टाइम लगा के इसे अवन में रख देते हैं।
और यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई को पहले से ही गैस पे रख दिया था प्रीहीट होने के लिए, इस तरह का एक जाली रख के। अगर आपके पास इस तरह का जाली नहीं है तो आप कोई भी स्टैंड पे एक प्लेट रख के cookies को बेक कर सकते हैं। तो सारे cookies को हम इस तरह से जाली पे थोड़ी थोड़ी दूरी पे रखेंगे ताकि ये बेक जब हो तो वो एक दूसरे के साथ टच ना करे। तो इस तरह से थोड़ी थोड़ी दूरी पे हम सारा cookies रख देंगे और इसे हम बिल्कुल लो फ्लेम पे कवर करके बेक होने देते हैं। लगभग 40 मिनट इसे बेक होने में लग जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए जो हमने अवन में cookies रखे थे ये 20 मिनट में अच्छे से बेक हो चुके हैं और इसका साइज़ भी देखिए ये थोड़ा सा बड़ा हो गया है। ये अभी काफ़ी गर्म है, हम इसे थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं और हम देख लेते हैं हमारा कढ़ाई का जो cookies है वो अच्छे से बेक हुआ है या नहीं। कढ़ाई में cookies को बेक करने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है, तो यहाँ पे हम कवर हटा के देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स जब हम इसे हल्का सा टच कर रहे हैं तो ये थोड़ा सा सॉफ्ट सा लग रहा है, यानी हमारा ये cookies अच्छे से अभी बेक नहीं हुआ है। तो इसे लगभग 10 मिनट और चाहिए बेक होने के लिए। तो हम इसे कवर करके लो फ्लेम पे 10 मिनट और बेक होने देते हैं। जब तक हमारे cookies ठंडा हो रहा है तब तक हम यहाँ पे एक क्रीम बना लेंगे, बटर क्रीम। तो इसके लिए एक बोल में मैंने हाफ कप बटर डाला है और हाफ कप मैंने पिसी हुई चीनी डाली है। इसके साथ ही हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा वनीला एसेंस और एक विस्क की मदद से हम इसे बहुत ही अच्छे से फेंटेंगे। यहाँ पे जो बटर है वो थोड़ा सा हार्ड है तो बटर को हम थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेते हैं। जब बटर रूम टेम्परेचर पे आ जाएगा उस टाइम उसके बाद हम इसे बहुत ही अच्छे से फेंटेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम इसे चम्मच की मदद से ही फेंट लेंगे। तो मैं यहाँ पे विस्क को हटा ले रही हूँ और इसे हम बहुत ही अच्छे से लगभग 4 से 5 मिनट बहुत ही अच्छे से फेंटेंगे, जब तक इसका जो टेक्सचर है बिल्कुल फ्लफी ना हो जाए और बिल्कुल क्रीम जैसा वाइट ना हो जाए तब तक हम इसे फेंटेंगे। तो इस प्रोसेस को अगर आप इलेक्ट्रिक बीटर की मदद से करेंगे तो ये बहुत ही जल्दी बहुत ही अच्छे से व्हिप्ड हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए मैं इसे चम्मच से ही फेंट रही हूँ। बटर क्रीम को मैंने यहाँ पे लगभग 5 से 6 मिनट फेंटा है और इसका देखिए टेक्सचर और वॉल्यूम भी काफ़ी बढ़ गया है। टेक्सचर बिल्कुल क्रीम जैसा हो गया है और इसका कलर भी वाइट हो गया है। तो अब हम इसे एक प्लास्टिक बैग में भर लेंगे। यहाँ पे जो हमारे cookies हैं ये अच्छे से ठंडे हो चुके हैं, जिसे हमने अवन में बेक किया था, और ये जो है कढ़ाई में जो हमने बेक किया था ये थोड़ा सा गर्म है तो हम इसे ठंडा होने देते हैं। जब तक cookies बिल्कुल अच्छे से ठंडा ना हो जाए तब तक हम इस पर क्रीम नहीं लगाएंगे। तो बिल्कुल अच्छे से ठंडा होने के बाद ही हम इसमें क्रीम लगाएंगे। तो जो हमने अवन में पहले बेक किया था वो बहुत ही अच्छे से ठंडा हो गया है। तो अब हम क्रीम को मैंने एक पाइपिंग बैग में भर लिया है और इसमें मैंने एक छोटा सा देखिए इस तरह का कट लगाया है। यहाँ पे हम एक cookies लेंगे और जो हमने अभी बटर क्रीम बनाया उसे हम बीच में इस तरह से रखेंगे, थोड़ा सा डालेंगे क्रीम और उसके ऊपर हम दूसरी cookies रख देंगे इस तरह से और हल्का सा प्रेस कर लेंगे। क्रीम ये अभी काफ़ी सॉफ्ट है, थोड़ी देर के बाद ये हार्ड हो जाएगा। तो इस तरह से देखिए ये हमारा क्रीम cookies तैयार है। तो सारे cookies को हम इसी तरह से तैयार कर लेंगे और क्रीम में आप चाहे तो कोई और भी कलर या फिर और भी फ्लेवर ऐड कर सकते हैं। तो इस तरह से सारे जो है क्रीम cookies हम तैयार कर लेते हैं।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये cookies बहुत ही अच्छे लग रहे हैं, तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें। और जो बचा हुआ क्रीम है उसमें हम डालेंगे थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर, और यहाँ पे मैं ऑरेंज क्रीम बना रही हूँ और इसे भी हम सेम बैग में भर लेंगे। और जो हमने कढ़ाई में बेक किए थे जो cookies, उसमें मैं यहाँ पे ऑरेंज क्रीम लगाऊंगी। तो यहाँ पे मैंने बैग में भर लिया है और जो हमने कढ़ाई में बेक किए थे cookies वो भी बहुत ही अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। तो इसी तरह से सेम प्रोसेस में हम इसमें भी क्रीम को जो है वो लगा लेंगे। इस तरह से एक cookies के ऊपर साइड से पहले हम क्रीम को फैला लेते हैं और बहुत ज़्यादा क्रीम हमें नहीं डालना है, बस थोड़ा सा डालेंगे और उसके ऊपर हम दूसरा cookies को इस तरह से चिपका लेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमारा ऑरेंज क्रीम बिस्किट बनके तैयार हो गया है। तो सारे cookies हम इसी तरह से तैयार कर लेते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है हमारा बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी एक क्रीम cookies. इसे हमने बिना ओवन और बिना अंडे के बनाया है, तो आप भी इस cookies को ज़रूर ट्राई करें। बच्चों को ये बहुत ही पसंद आता है और हमने इसे में मैदे का यूज़ नहीं किया है, तो ये बहुत ही हेल्दी है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये cookies की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को दूसरों के साथ भी ज़रूर शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको मेरे फ्यूचर अपलोड वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पे मिलता रहे। तो फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you, bye.